हे गाइस, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, यहाँ पे आज की जो आपकी क्लास है mental aptitude, commercial maths, numerical aptitude या Quantitative Aptitude इसे आप बोल सकते हो, सभी एक ही चीज़ है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो चलिए आ जाते हैं क्लास पे। क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बोलूँगा, जिस तरीके के कॉन्सेप्ट्स हम यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करवा रहे हैं उसको अगर आपको डिटेल में समझना है तो आप इस E-book को आप हमारी ले सकते हो। इसमें आपको Reasoning के हर वो कॉन्सेप्ट हमने करा रखा है, Mental Aptitude का हर वो कॉन्सेप्ट हमने करवा रखा है जो कि आपके एंट्रेंस पर्पज से इंपॉर्टेंट है और वहाँ पूछा ही पूछा जाएगा। तो ये आप अगर लेते हो तो कम टाइम में एक आपको बेहतरीन अप्रोच मिलेगी, एक ही जगह पे सबके सब पैटर्न आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप इसको देख सकते हो। इसमें आपको Current affairs भी मिलेगी, Commercial Maths के भी सारे क्वेश्चंस और यहाँ पे कंप्यूटर के भी बेसिक जो कंप्यूटर आपका आनी है Lucknow University के entrance exam में वो यहाँ पे कंप्लीट है। और दो मास्टर वीडियोज़ आपको मिलेंगी, भूलिएगा मत, जिसमें आपको ही सिर्फ चीज़ें दी जाएंगी और फुल टू यहाँ पे एक्सप्लेनेशन रहेगा, चीज़ों को समझाते हुए बहुत आराम से आपकी सारी चीज़ें कंप्लीट होने वाली हैं कम समय में। तो चलिए बहरहाल यहाँ पे चीज़ों को आप अगर लेना चाहते हैं E-book को तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। हम आ जाते हैं क्लास पर, तो आराम से चलेंगे, ठीक है, और समझाते हुए चलेंगे। कोशिश करेंगे कि आपको हर वो मेथड बताएँ जिससे आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। बाकी जो डिटेल में अगर आपको देखना है तो भाई थोड़ा सा आप जो है E-book को आप ले लीजिए, वहाँ से आपको चीज़ें डिटेल में भी समझ में आ जाएंगी, वहाँ और डिटेल में हमने बता रखा है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका नंबर वन है कि 22 men can complete a job in 16 days। और मैं सब्सक्राइब करने को नहीं बोलूँगा, आप कंटेंट देखिए, आपको पसंद आए तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ना पसंद आए तो मत करिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है 22 men can complete a job in 16 days, in how many days will 32 men complete the job। Hindi में बोल देता हूँ ताकि आपको भी समझ में आ जाए, बाकी पैटर्न तो सेम ही होने वाला है। 22 मैन जो है वो मिल के एक जॉब है या एक काम है कुछ, उसको कंप्लीट करते हैं 16 दिन में। कितने दिनों में वही सेम काम 32 मैन 32 मैन मिल के कंप्लीट करेंगे, ये आपको बताना है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपको कैसे लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। 22 मैन can complete 16 days, ठीक है, can complete a work in 16 days। तो कुछ इस तरीके से आपको लिखना है, is equals to 32 man can complete the work in, मान लेंगे हम एक्स डेज में, ठीक है, एक्स डेज मान लिया। बस इसको यहाँ पे आपको सॉल्व करना है, 16 टू ज़ा थर्टी टू और टू इलेवन जा, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, 11 डेज, ठीक है। 32 मैन अगर वर्क करेंगे तो 11 डेज़ में आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। बाकी डिटेल कॉन्सेप्ट जो है वो हमने ऑलरेडी करवा रखा है, तो वो I hope so कि आपने वो सेशन किया होगा या E-book को आपने लिया होगा, तो वहाँ से आपको चीज़ें पता होंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं A and B complete a work in 15 days and 10 days. They start doing the work, but after 2 days A B had to leave and A alone completed the remaining work. The whole work was completed in. Question क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि आपका ए ने जो है वो 15 दिन में काम ख़त्म कर सकता है कोई भी, और बी जो है वो आपका 10 दिन में काम ख़त्म कर सकता है, ये आपका बोला गया है। स्टार्टिंग के दिनों में क्या हुआ है, जो है दोनों दो दिन तक ए और बी दोनों ने ही काम किया है, लेकिन दो दिन के बाद भैया जो बी है उसने छोड़ दिया और फिर बाकी काम जो बचा है वो ए ने कंप्लीट किया है। तो कितना टोटल टाइम लगेगा इस पूरे वर्क को कंप्लीट करने के लिए, तो कैसे निकालते हैं देखिए आप अप्रोच। हमने लिख लिया ए इज इक्वल्स टू जो कि यहाँ पे फिफ्टीन डेज़ और B is equals to ten days का यहाँ पे दिया हुआ है। इन दोनों का हम एलसीएम लेंगे तो हमारा कितना बनेगा, बनेगा हमारा थर्टी। ठीक है, अब यहाँ से हम डिवाइड करेंगे फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी और टेन थ्री ज़ा थर्टी। अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो भाई जो प्लेलिस्ट में जितनी भी क्लासेस लगी हुई हैं उसको आप अटैम्प्ट करिए, ठीक है। और ई बुक मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, वहाँ पे आप चीज़ों को आपको डिटेल में समझाया गया है, तो वो भी आप देख सकते हो। हालांकि यहाँ पे भी मैं आपको पूरी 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 डिटेल में ही समझा रहा हूँ, ठीक है, बट और बेसिक अगर जाना है आपको तो आप वहाँ से जा सकते हो। लेकिन अभी मैं मान रहा हूँ कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ रही हैं और आपको ये सब चीज़ें कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हैं। स्टिल मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको सब चीज़ें समझाता हुआ चलूँ, ठीक है। तो यहाँ पे फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी और टेन थ्री ज़ा थर्टी हमने ले लिया। ये हमारा क्या आ गया है कि ये टू यूनिट पर डे काम कर रहा है ए। सिमिलरली ये जो बी है ये थ्री यूनिट पर डे काम कर रहा है, ठीक है। तो कैसे हमने निकाला, आपने देखा कैसे निकाला, हमने इनका जो एलसीएम था वो लिया फिफ्टीन और टेन का, और फिर फिफ्टीन को डिवाइड किया थर्टी से, तो यहाँ पे कितना आया टू, फिर थर्टी को डिवाइड किया टेन से तो कितना आया थ्री, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया है कि ए जो है ना ये एक दिन में दो यूनिट काम कर रहा है और बी जो है ना एक दिन में तीन यूनिट काम कर रहा है। अब देखिए इन दोनों ने मिलकर दो दिन तक काम किया था ना, तो ए और बी का अगर हम दो दिन तक काम निकालें कि दो दिन का इन्होंने काम किया, तो मतलब क्या है, ए दो काम करता है, बी तीन काम करता है, टोटल मिलके पाँच काम करते हैं। और यही पाँच काम ये इन्होंने दो दिन तक किया है, मतलब इन्होंने दस काम जो है वो ख़त्म कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पे डेज़ की अगर हम बात करें तो डेज़ का मैं आपको अलग कलर से मार्क कर देता हूँ। ये दो दिन अभी हमारे पास हैं, ठीक है, दो दिन तक अभी यहाँ पे हमारा इन्वेस्ट हुए हैं। अब बात करते हैं हमारा जो बचा हुआ है, बचा हुआ वर्क कैसे निकालेंगे। टोटल वर्क ये जो है ना ये आपका थर्टी आया था, इसमें से टेन काम तो हो चुका है, बचा कितना है ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी बचा है। अब क्या हुआ, दो दिन बाद ये जो बी है ना ये छोड़ के चला गया, बी भाई छोड़ के चला गया, बी हैड लीव, है ना। तो कौन बचा, सिर्फ ए बचा, और ए की यूनिट कितनी है, दो यूनिट पर डे के हिसाब से है। तो जब भाई बी चला गया तो ए ही तो काम करेगा ना। तो अगर एक दिन में ए जो है दो यूनिट काम करता है तो बीस यूनिट काम ए कितने दिन में करेगा, टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, दस दिन।
ठीक है, तो यहाँ पे टोटल अगर हम देखें तो आप कहोगे कि सर ये वाले 10 दिन और ये वाले 2 दिन, तो दोनों को मिला के 12 दिन में जो है टोटल काम ख़त्म हो जाएगा। I hope so आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके देखिएगा, फिर से देखिएगा, तब चीज़ें समझ में आएंगी। नेक्स्ट यहाँ पे हम देखें, A and B can finish a work in 30 days, B and C can finish a work in 40 days, C and A can finish the work in 60 days. How long will they take to finish it while working together? मतलब A और B काम करते हैं तो 30 दिन में ख़त्म कर देते हैं, B और C काम करते हैं 40 दिन में ख़त्म कर देते हैं, C और A काम करते हैं तो 60 दिन में ख़त्म कर देते हैं। तो ये बताना है अगर तीनों मिलकर काम करेंगे ना तो वो वर्क जो है कितने दिन में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, कैसे अप्रोच लगानी है आप देख लीजिए। यहाँ पे A plus B is equals to हम लिखेंगे 30 दिन में ख़त्म कर रहे हैं, B plus C आप देख लीजिए यहाँ पे कितने दिनों में, 40 डेज़ में ख़त्म कर रहे हैं, और सिमिलरली हम C plus A की बात करें तो ये 60 डेज़ में कर रहे हैं। एक हम मोटा मोटा अगर हम एलसीएम लें इन तीनों का तो क्या बनेगा, हम मान लेते हैं 120 है ना, तो यहाँ पे 30 से आ जाएगा 4, 40 से आ जाएगा 3 और यहाँ पे 60 से आ जाएगा 2। ठीक है, अब हम यहाँ पे अगर हम प्लस करेंगे इसको, यहाँ पे प्लस आप कर लीजिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा 2, ये सबको प्लस करेंगे है ना, तो क्या आ जाएगा two A plus B plus C is equals to four और ये थ्री सेवन और यहाँ पे कितना आ जाएगा 2, कितना आ जाएगा 9, if I am not wrong, correct. Thirty four ज़ा फोर्टी थ्री ज़ा सिक्सटी टू ज़ा, हाँ ठीक है, और 120 हमारा टोटल वर्क हो गया, टोटल वर्क हो गया 4 5 6 7 8 9, हाँ तो ये कितना आ गया 2 ब्रैकेट में A plus B plus C और इज इक्वल्स टू 9। ठीक है, बस हमने क्या किया है, ऐड कर दिया है। अब देखिए आप यहाँ पे हमारी जो वैल्यू बन रही है वो क्या बन रही है, मैं पेन चेंज कर देता हूँ जिससे आपको चीज़ें क्लियर रहें। वैल्यू जो बन रही है वो ये कि A plus B plus C nine by two यहाँ पे इनकी यूनिट है। ठीक है, ये तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, नाइन बाय टू यूनिट काम कर रहे हैं। अब देखिए हमारा जो टोटल वर्क है वो कितना है, 120 है। ठीक है, तो याद रखिएगा हमने क्या निकाला था, A plus B plus C जो है नाइन बाय टू, ये इनकी एक दिन का काम है, यूनिट पर डे। ठीक है, और टोटल वर्क कितना था, 120 था। ठीक है, तो जितना वर्क है अब हमको करवाना किससे है, अगर ये तीनों ही मिलकर काम करें तो तीनों ही मिलकर काम करें का मतलब क्या है, नाइन बाई टू से हम डिवाइड कर देंगे। That means कि 120 इंटू टू बाई नाइन, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, जीरो का जीरो, फोर्टी टू ज़ा एट्टी बाई थ्री यहाँ पे आपके डेज बन जाएंगे। ठीक है, जितने दिनों में ये तीनों मिलकर काम ख़त्म करेंगे। ठीक है, I hope so आपको ये समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 है आपका, 10 women can complete a work in 7 days and 10 children can take 14 days to finish the work. In how many days 5 women and 10 children will take to finish the work? कैसे करना है ऐसे क्वेश्चंस को देखते हैं।
सो देखिए इसमें हमें क्या है, पहले रेशियो निकालना पड़ेगा, है ना, कि मेन की जो एफिशिएंसी है वो कितनी है, सॉरी चिल्ड्रन की एफिशिएंसी कितनी है और वुमेन की एफिशिएंसी कितनी है एक दिन के हिसाब से। उसके बाद हम यहाँ पे चीज़ों को सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे करते हैं। पहले हम यहाँ पे नॉर्मली लिखेंगे कि टेन वुमेन कितने दिन में, सात दिन में काम ख़त्म कर रही हैं, इज इक्वल्स टू वही सेम काम दस चिल्ड्रेन फोर्टीन डेज़ में ख़त्म कर रहे हैं। इसको हमको अभी सॉल्व करना है, तो हम टेन से टेन को कैंसिल करेंगे, सेवन टू ज़ा यहाँ पे आ जाएगा, तो women is equals to two C आ जाएगा। अगर हम और देखें तो women upon children is equals to two ratio one, कुछ इस तरीके से हम रेशियो को लिख सकते हैं, राइट। अब यहाँ पे देखिए वर्क निकालेंगे, टोटल वर्क हम अगर निकालें, टोटल वर्क, तो यहाँ पे टोटल वर्क हम कैसे निकालेंगे, देखिए किसी भी एक में आप रख लीजिए, या तो इस वाली सिचुएशन में रख लीजिए या तो इस वाली सिचुएशन में रख लीजिए, आपकी वैल्यू सेम आएगी वर्क की, टोटल वर्क सेम आएगा। देखिए कैसे, W की वैल्यू क्या है टू, तो यहाँ पे टेन डब्लू इंटू सेवन करेंगे, मतलब ten into two into seven करेंगे तो कितना आ जाएगा वन फोर्टी, ठीक है। तो अब अगर आप यहाँ पे चिल्ड्रन की देखेंगे वैल्यू वन है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप रखोगे टेन सी इंटू फोर्टीन तो ten into one into fourteen तब भी आपका वन फोर्टी बनेगा। तो हमारा टोटल वर्क कितना बन गया है, ये देखिए यहाँ पे वन फोर्टी बन गया है, ठीक है। तो अब हमने निकाल लिया है कि वुमेन और चिल्ड्रन का रेशियो कितना है टू रेशियो वन, और जो टोटल वर्क है वो कितना है वन फोर्टी। अब हमको यहाँ पे क्या करना है, हमको यहाँ पे काम करवाना है कितने, फाइव वुमेन से और दस चिल्ड्रन से। कैसे काम करवाएंगे, देखिए टोटल वर्क हमारा कितना है 140, और फाइव वुमेन का मतलब है हम इसको किस तरीके से लिखेंगे कि फाइव इंटू टू, टू कहाँ से आया, ये इनकी एफिशिएंसी जो हमने निकाली थी, डब्लू की जगह पे रखेंगे five into two plus ten into one, one कहाँ से आया, ये सी की वैल्यू हमने यहाँ से जो रेशियो निकाला था उसका। तो अब ये जो है ये अपॉन में है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, 140 और ये अपॉन में ये पूरा इतना, ठीक है। तो फाइव टू ज़ा टेन और टेन और प्लस टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो हमारा जो आगे जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी वन फोर्टी अपॉन ट्वेंटी। इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो सेवन आपका जो है वैल्यू आंसर बन जाएगा फॉर क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे भी आपका कॉन्सेप्ट सेम लगेगा बट क्वेश्चन पूछने का तरीका कुछ अलग है, ठीक है। पाइप एंड सिस्टर्न का है, जैसे हम बात कर रहे थे अभी कि यहाँ पे एक आ, राम जो है वो पंद्रह दिन में काम ख़त्म करता है, या हमने लिखा था कि ए जो है वो फिफ्टीन डेज़ में ख़त्म करता है, बी जो है वो थर्टी डेज़ में ख़त्म करता है, तो दोनों मिलकर कितने दिन में ख़त्म करेंगे।
इसी तरीके से आपके ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भैया ए पाइप है तो वो पंद्रह घंटे में एक टंकी को फिल कर रहा है, बी पाइप है वो तीस घंटे में टंकी को फिल कर रहा है, तो दोनों मिलकर टंकी को कितने दिन में फिल करेंगे, कितने घंटे में फिल करेंगे। इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन जो है पूछ सकता है। कॉन्सेप्ट वही लगेगा, अगर आप समझ गए वो कॉन्सेप्ट तो डेफिनेटली इसको अटेम्प्ट कर लोगे, बहुत ही ईजिली सॉल्व हो जाएगा। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि भैया एक पाइप है वो जो पंद्रह घंटे में टंकी को भर सकता है, बट क्योंकि उसमें लीकेज है इसलिए उसको बीस घंटे लग जाते हैं। तो ये बताना है कि जो लीकेज है वो पूरी भरी टंकी को कितने घंटे में खाली कर देगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस एक बार आपको देखनी है चीज़ें और आपके दिमाग में सब फंडे क्लियर हो जाएंगे। सपोज़ यहाँ पे ए हमने पाइप माना है जो क्या कर रहा है, भर रहा है, पंद्रह घंटे में भर देता है। दूसरा हम क्या कर रहे हैं, ए माइनस बी मान रहे हैं। माइनस बी क्यों? क्योंकि ये जो बी है ना, ये वाला पाइप है जो लीकेज है जो वो खाली कर रहा है, ठीक है, उसकी हमने यहाँ पे बी माना है। टोटल टाइम कितना लग रहा है यहाँ पे, बीस घंटे लग रहे हैं जब लीकेज अवेलेबल हो जाएगा तब। दोनों का हम एलसीएम लेते हैं, दोनों का एलसीएम हमारा कितना बनेगा, दोनों का एलसीएम बन जाएगा, हम मान लेते हैं यहाँ पे सिक्सटी, ठीक है। तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन से फोर टाइम्स में जाएगा और ट्वेंटी से थ्री टाइम्स में। आपको साफ नज़र आ रहा है, थोड़ा सा देखिए यहाँ पे कि अगर हम ए की वैल्यू देखें कितनी आ रही है, फोर, बट जब ए माइनस बी हो रहा है तो यहाँ पे आ जा रहा है थ्री। That means कि अगर हमारा ए फोर है तो बी कितना होगा, वन होगा, वन होगा। बस इतना आपने समझ लिया। आप देखिए बी की वैल्यू हमने क्या फाइंड कर ली, वन फाइंड कर ली। जब बी की वैल्यू वन फाइंड कर ली ना हमने, तो इसका मतलब यह है कि बी जो है आप मान सकते हो कि एक लीटर प्रति घंटे खाली कर रहा है, और टोटल टंकी हमारे कितने लीटर की है, तो ये जो आपका 60 आपने एलसीएम लिया था ना यहाँ से, ये टोटल टंकी की कैपेसिटी है 60। तो जब एक बी जो है वो क्या कर रहा है, एक घंटे में एक लीटर खाली कर रहा है, तो 60 लीटर की टंकी कितने घंटे में खाली करेगा भाई, 60 लीटर, 60 घंटे में, है ना। तो यही आपका ऑप्शन बन जाएगा आंसर, 60 घंटे। कैसे निकाला, डायरेक्ट आप अगर यहाँ पे वन की जगह कुछ और वैल्यू आती तो आप कैसे करते, तो आप यहाँ पे 60 के नीचे में वन लिखते और यहाँ पे डिवाइड कर देते तो आपकी आंसर जो है बन जाता, ठीक है। ये बी की हमने वैल्यू निकाली, ये बी क्या है, लीकेज है, और यही लीकेज बता सकता है कि जो टंकी है वो कितनी देर में खाली कर देगा। Okay, I hope so concept आपको समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया तो भाई थोड़ा सा वीडियो को पीछे ले जाइए और देखिए, वहाँ से करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये आपका पार्टनरशिप का ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखा है। इसमें देखिए दो प्लेयर्स हैं, राशिका और निकिता, हमने आर और एन मान लिया है। दोनों ने ही अमाउंट कुछ इन्वेस्ट किया है, इसने 40 के इन्वेस्ट किया और इसने 75 के इन्वेस्ट किया है, ठीक है। और कितने सालों के लिए, पाँच सालों के लिए इन्वेस्ट किया है, और फिर पाँच साल बाद इनको 46,000 का प्रॉफिट होता है। तो इनको बताना है कि राशिका का प्रॉफिट क्या है।
ऐसे क्वेश्चन को कैसे करते हैं, देखिए हमने लिख लिया कि यहाँ पे राशिका और निकिता का जो रेशियो दे रखा है, रेशियो में हम ले रहे हैं चीज़ें, ठीक है, रेशियो जो दे रखा है वो 40 के और 75 के है। अब भैया दोनों का जो टाइम पीरियड है वो सेम है कि 5 इयर्स, तो अगर हम इंटू फाइव करेंगे, इंटू फाइव करेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑल दो ये कटने ही वाला है, क्योंकि हम क्या ले रहे हैं, रेशियो ले रहे हैं, ठीक है। बट अगर दिया होता कि राशिका 7 महीनों के लिए या 8 साल के लिए, और टाइम पीरियड आपको देखकर चलना है कि दोनों का टाइम पीरियड साल में दिया हुआ है या फिर मंथ्स में दिया हुआ है, तो आपको वहाँ पे चेंज भी करना पड़ेगा, सेम यूनिट्स होनी चाहिए। आई होप सेम यूनिट का कॉन्सेप्ट आप समझते हो। तो यहाँ पे क्या करना है, जो भी ईयर दे रखा है, ठीक है, जितने भी साल के लिए वो इन्वेस्ट कर रहा है वो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे दे रखा है 5 साल दोनों, तो हमने 5 5 को दोनों से इंटू कर दिया, ऑल दो ये दोनों कट ही जाएंगे। हमको रेशियो किसका लेना है, हमको रेशियो लेना है 40 और 75 का, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। अब हम यहाँ पे जो प्रॉफिट बटेगा ना वो किस रेशियो में बटेगा, जितना उसने अमाउंट लगाया है और जितने साल के लिए लगाया है वही आपका जो है बताएगा कि ये कितना जो है प्रॉफिट होने वाला है। इस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि ये दोनों ही 5-5 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब अगर हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करें तो आप देखोगे कि ये 5 से 5 तो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम कैंसिल करने की बात करें तो फाइव एट जा फोर्टी, फाइव वन जा फाइव, सिक्स सेवन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कुछ इस तरीके से आपका आंसर बनेगा। आंसर नहीं बनेगा, मतलब रेशियो बनेगा, ठीक है। तो एट रेशियो फिफ्टीन बना। अब देखिए ये क्या है, प्रॉफिट का रेशियो है कि जो भी प्रॉफिट होगा उसमें से 8वां हिस्सा जो होगा वो किसको मिलेगा, राशिका को, और जिसमें जो निक-, निशिता, निकिता है उनको 15 वाला जो हिस्सा है वो मिलेगा। देखिए अभी कैसे हिस्सा निकालते हैं वो भी हम बताते हैं। तो आर और एन का रेशियो कितना आ गया, 8 और 5, ठीक है। आर और एन का रेशियो कितना आया हमारा, 8 और 15, ठीक है। तो अब देखिए इसको हम प्लस करेंगे तो 15 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 23, और यही 23 आप देख लीजिए क्या है, ये प्रॉफिट दर्शा रहा है। कितनी वैल्यू दे रखी है, 46,000 दे रखी है। अगर हमसे इसमें पूछ रहा है प्रॉफिट ऑफ राशिका, तो हम पहले 8 का रेशियो जो वैल्यू होगा वो निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, देखिए 23 की वैल्यू दे रखी है 46,000, अगर हमें 8 की वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, इसके नीचे अपॉन 8 करके इसके नीचे अपॉन एक्स कर देंगे, कुछ इस तरीके से। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, 23 वन जा, 23 टू जा, ये 2 टाइम्स जाएगा और एक्स फिर यहाँ पे इससे इंटू हो जाएगा, 8 इंटू टू, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी 16,000, और एक्स क्या है हमारा, जो ये प्रॉफिट हो रखा है राशिका को, ठीक है। तो याद रखिएगा ये 16,000 आपका आंसर बनेगा। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जितने, जितना भी पैसा हो, ठीक है, एक्स रुपीज़ हम मान लेते हैं, और इंटू टाइम, टी वन मान लेते हैं और यहाँ पे रुपीज़ और टी टू मान लेते हैं, ठीक है। तो जो प्रॉफिट बटेगा वो भी इसी रेशियो में बटेगा, जितना आपने पैसा इन्वेस्ट किया और जितने टाइम के लिए इन्वेस्ट किया। कुछ इस तरीके से पार्टनरशिप के क्वेश्चंस होते हैं। आगे आने वाले दिनों में भी आपको प्रैक्टिस करवाता रहूँगा, टेंशन मत लीजिए। बाकी मैंने ई बुक में भी करवा रखा है, तो आप लेना चाहें तो वहाँ पे ले सकते हो। आज की क्लास को फ़िलहाल इतना ही यहाँ पे रखते हैं। कैसे लगे आपको क्वेश्चन, समझ में आया कि नहीं आया, किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और जो क्लासेस हैं हमारी प्रीवियस वाली मेंटल एबिलिटी की वाली प्लेलिस्ट को अटैम्प्ट करिए, सारी की सारी क्लासेस करिए। डेफिनेटली आपको एक समय के बाद जब आप सब कुछ अटैम्प्ट कर लोगे ना, सारी क्लासेस आप कवर कर लोगे ना, तो आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी भाई, पता लगने लगेगा कि हाँ कैसे क्वेश्चंस को टैकल करना है, कैसे अप्रोच रखनी है, कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, कैसे दिमाग चलाना है। और ये सब चीज़ें हमने अपनी ई बुक में भी प्रैक्टिस करवा रखी है, तो आप वहाँ से चीज़ों को देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस ही वो चीज़ है जो आपको मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में, इवन हर एक सब्जेक्ट में धुरंधर बना सकती है। तो अगर धुरंधर बनना है, और बनना ही पड़ेगा भाई, अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स या आपको entrance Exam निकालना है तो आपको धुरंधर बनना ही पड़ेगा। तो हर एक सब्जेक्ट पर फोकस करिए और अच्छे से तैयारी करिए। जय हिंद, जय भारत।